बिग बॉस से जुड़ी अब तक की दो सबसे बड़ी और लेटेस्ट खबर लेकर हम आपके सामने आ गए हैं। पहली खबर तो यहाँ पर अरमान और अरमान के साथ साथ कृतिका को लेकर है, जिसे देखने के बाद, जिसे सुनने के बाद आप काफ़ी ज़्यादा हैरान रहने वाले हैं जो कुछ बिग बॉस के घर के अंदर हुआ है। और दूसरी खबर यहाँ पर शिवानी को लेकर है, क्योंकि शिवानी ने घर के अंदर बता दिए हैं टॉप फाइव कंटेस्टेंट। तो क्या अब बिग बॉस ने शिवानी को पाँच ऐसे नाम बता दिए हैं जो बिग बॉस के इस सीजन में टॉप फाइव पर पहुंचेंगे? क्योंकि शिवानी काफ़ी विश्वास के साथ पांच नाम बता रही है जो कि इस सीजन में हम सबको फिनाले में देखने को मिलने वाले हैं। क्या है पूरी की पूरी दो बड़ी खबरें, और इन दोनों खबरों को सुनने के बाद आप अपना point of view comment box में ज़रूर लिखें कि आपका इसके बारे में क्या सोचना है। चलिए बात करते हैं, लेकिन इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें। आपको बता दें कि Bigg Boss OTT season three बहुत जल्द अब आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तीन कंटेस्टेंट घर से सीधा सीधा बाहर हो गए हैं, चौथे की पूरी तरह से तैयारी है इस Weekend Ka War के ऊपर। ऐसे में बात करें सबसे बड़ी खबर की, तो आज बिग बॉस के घर के अंदर जिस तरह से कृतिका पूरी तरह से अरमान से बात नहीं कर रही थी, अरमान को इग्नोर कर रही थी, लेकिन अब अरमान ने कृतिका की सारी दुनिया के सामने मसाज करके उसे पूरी दुनिया के सामने मना लिया है। और कृतिका ने कहा है कि मुझे ये ऐसा लगता है कि तुम्हें बिल्कुल पता है कि मुझे किस तरह से खुश करना है, किस तरह से मुझे मनाना है। यानी एक बार फिर से अरमान ने अपना जादू चलाकर कृतिका को मना लिया है और हर कोई कह रहा है कि अरमान जैसा चालाक इंसान हम सब ने किसी ने देखा नहीं देखा और उसके चेहरे पर मुखौटा है। बात करें दूसरी बड़ी खबर की, तो यहाँ पर शिवानी और विशाल टॉप फाइव कंटेस्टेंट को लेकर बातचीत करते हुए नजर आए, जिसमें विशाल ने यहां पर शिवानी के साथ मिलकर अरमान को सबसे बड़ा झटका दे दिया, क्योंकि शिवानी ने कहा कि टॉप फाइव में विशाल तुम होंगे, मैं होंगी कि नहीं मुझे नहीं पता। जिसके जवाब में विशाल ने कहा कि तुम तो पक्का टॉप फाइव में हो, तीन बार नॉमिनेट हुई हो, तीनों बार तुम्हारे फैंस ने बचा लिया है, इसका मतलब अच्छे खासे वोट तुम्हें मिल रहे हैं। शिवानी ने कहा अरमान भी टॉप फाइव में होगा। विशाल ने कहा अरमान जैसा इंसान टॉप फाइव में कभी भी नहीं पहुंच सकता। जी हाँ, जिस तरह की वो गेम खेल रहा है, जिस तरह घर के बाहर की जनता को उसकी पर्सनैलिटी दिखाई दे रही है, कभी भी हिंदुस्तान की जनता इस तरह के इंसान को वोट नहीं करेगी, इस तरह के इंसान को कोई भी फिनाले में नहीं देखना चाहता है। ऐसे में शिवानी बोलती है कि घर के अंदर काफ़ी सारे तेरह से चौदह कंटेस्टेंट मौजूद हैं, यानी अभी सात आठ एलिमिनेशन होना बाकी है, उसके बाद बचेंगे पांच कंटेस्टेंट और पांच जाएंगे फिनाले में। जिसके बाद शिवानी ने कहा कि मैं टॉप फाइव में हूँ, विशाल भी है, सना भी होगी, सना के साथ कृतिका भी होगी, पांचवें का नाम तो हमें पता नहीं, पांचवा पता नहीं कौन होगा। ऐसे में आपको क्या लगता है कि पांचवा नाम कौन हो सकता है टॉप फाइव में? कमेंट जरूर करें। ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।